ऑफसेट रॉड तक मैंने आपको बता दिया था। Offset rod was being discuss, equipment चल रहा था। मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, कल की क्लास में हम बात कर रहे थे कौन कौन से इक्विपमेंट यूज होते हैं, what are the equipments which are being used in chain surveying, कौन कौन से इक्विपमेंट यूज होते हैं। Surveying चेन यूज होती है, टाइप ऑफ surveying चेन बताई थी, गंटर चेन बताई थी, इंजीनियरिंग चेन बताई थी, मीट्रिक चेन बताई थी, रेवेन्यू चेन बताई थी। फिर हमने बात करी थी टेप की, डिफरेंट टाइप ऑफ टेप थे, उसके बारे में भी डिस्कशन किया था, कौन कौन से टेप थे हमारे पास। लिनन की टेप थी, मेटेलिक टेप थी, फिर हमारे पास स्टील टेप थी, इनवार टेप थी। फिर हमने बात करी थी पेग्स की, हमने बात करी थी एरो की, हमने बात करी थी रेंजिंग रॉड की, हमने बात करी थी, we have talked about offset rod also. Last point of discussion क्या था हमारा? लास्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन था हमारा offset rod. This was the last point of discussion. तो ऑफसेट रॉड, ठीक है, तो ऑफसेट रॉड तक हमने कर लिया था। बंद हो गया तुम्हारा ये ऑफिस। आ रहा है video? How to get notes, notes कैसे मिलेंगे? देखो नोट्स लेने के बहुत सारे तरीके हैं। There are several methods available to get the notes. Notes लेने के लिए फ़ोन खोलो, फ़ोन खोल के टेलीग्राम डाउनलोड करो, टेलीग्राम डाउनलोड करके उसमें uh, मेरे को मैसेज डालो, मैं आपको ग्रुप में ऐड करा दूंगा। ग्रुप में ऐड कर देंगे तो फाइल सेक्शन में जाके सारे नोट्स मिल जाएंगे। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि किसी भी फोटोकॉपी वाली दुकान पे जाओ <clears throat> दिल्ली में, उसको बोलो कि मेरे नोट्स चाहिए, वो आपको नोट्स निकाल के दे देगा। ये दूसरा तरीका है। This is the second method available. तीसरा तरीका, Iconic सब्सक्रिप्शन ले लो, हम खुद आपके घर पे नोट्स पहुंचाने आएंगे। तो तीन तरीके हैं नोट्स लेने के, जो आपको सूट करता है वो वाला तरीका फॉलो कर लो, फॉलो that. चलो, यस सर विजिबल, ठीक है। तो कल हमने बात कर ली थी कहाँ तक, ऑफसेट रॉड की। The yesterday's class we have talked about offset rod. आगे की डिस्कशन करते हैं। इक्विपमेंट की बात चल रही थी। Next of the equipment which is being used in chain surveying, अगला इक्विपमेंट जो यूज होता है चेन surveying में, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं क्रॉस स्टाफ। अब क्रॉस स्टाफ क्या होता है? It is a simple instrument which is used for setting out the offset. ये बहुत ही सिंपल इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम ऑफसेट सेट आउट करने के लिए यूज करते हैं। ऑफसेट सेट करोगे किससे? फ्रॉम दी चेन लाइन। जो आपकी चेन लाइन है वहां से आप ऑफसेट को सेट आउट करोगे टू अ गिवन पॉइंट। किसी भी गिवन पॉइंट पे अगर आपको ऑफसेट को सेट आउट करना है with the help of the with the help of the chain, इसको हम बोल देंगे क्रॉस स्टाफ। तो क्रॉस स्टाफ एक सिंपल इंस्ट्रूमेंट होता है which is used for setting out the offset to the chain line from the given point. इसको हम क्रॉस स्टाफ बोल देते हैं। This is technically termed as cross staff. Next, it is also used for setting out the right angles. आप क्रॉस स्टाफ की मदद से राइट एंगल्स को भी सेट आउट कर सकते हो at any given point in the survey line. अगर कोई भी सर्वे लाइन है या कोई भी आपकी चेन लाइन है, वहां पे अगर आपको राइट एंगल सेट आउट करना हो तब भी हम क्रॉस स्टाफ की मदद ले सकते हैं। तो उसका पहला काम क्या है? इसका पहला काम है ऑफसेट को सेट करना, किससे? सर्वे लाइन से या चेन लाइन से। दूसरा, ये राइट एंगल सेट करने के लिए भी आप यूज कर सकते हो। It can also be use to set the right angles. क्या हुआ, क्या कमेंट कर रहे हैं? हम्म, क्लियर है क्रॉस स्टाफ की कहानी? अब क्रॉस स्टाफ दिखता कैसे है? How is is seen? If you observe the cross staff it is somewhat like this. तो ये क्रॉस स्टाफ है। तो क्रॉस स्टाफ है, क्या है यहाँ पे? रॉड है। रॉड के ऊपर क्या दे रखे हैं आपको? चार स्लिट दे रखे हैं। ये चारों स्लिट कितने एंगल पे है? चारों स्लिट कितने एंगल पे दिख रहे हैं आपको? ये जो चारों स्लिट बने नब्बे डिग्री के एंगल पे हैं। So all four slits are at an angle of 90 degree. तो आप क्या कर सकते हो, किसी भी लाइन के अलोंग 90 डिग्री सेटअप कर सकते हो। कैसे? Let us suppose अगर ये मेरी लाइन है ए बी, ये मेरी लाइन है ए बी, आपने क्रॉस स्टाफ को यहाँ पे लगाया तो दो स्लिट तो आपको इस तरीके से दिखेंगी। These are the two slits. In slits के थ्रू आप क्या देख सकते हो, ये पहली रेंजिंग रॉड, ये दूसरी रेंजिंग रॉड। तो इसका मतलब है इन दोनों स्लिट के मदद से आपको क्या दिखेगा, इन दोनों स्लिट की मदद से आपको रेंजिंग रॉड दिख जाएँगी जो एक स्ट्रेट लाइन में, which are in straight line, you will be able to see it. अब आपको इसके परपेंडिकुलर लाइन मार्क करनी है या ऑफसेट मार्क करना है। अब किसकी मदद लेंगे? Will take the help of what? हम मदद लेंगे, दो स्लिट और है इस डायग्राम में, आपको तीसरी स्लिट दिखी है, चौथी स्लिट का इसके पीछे है। अभी आप यहाँ पर खड़े थे, घूम के जाओ 90 डिग्री पे, 90 डिग्री पे जाओ, इन दोनों स्लिट के ऑब्जर्व देखो, इन दोनों स्लिट के अगर अलोंग देखोगे आपको दोबारा से एक लाइन दिखेगी और वो लाइन हमारी लाल वाली लाइन के क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। तो वो लाइन हमारी लाल वाली लाइन के परपेंडिकुलर होगी। तो उसका काम क्या है, राइट एंगल सेट आउट करना या ऑफसेट सेट आउट करना। छोटा डिवाइस है क्या सर ये? अब मुझे नहीं पता यार छोटा बड़ा किसे बोलते हो आप। <laughs> परपेंडिकुलर होगी, मैंने आपको रियल पिक्चर भी दिखा दी है। Now next point of reference, now in order to set out the angles which are in multiple of 45 degree, you can use French cross staff. अगर आप सिर्फ क्रॉस स्टाफ की मदद लोगे, क्रॉस स्टाफ क्या कर सकता है, सिर्फ 90 डिग्री पे ही एंगल को सेट आउट कर सकता है। आपको अगर 45 डिग्री के मल्टीपल पे एंगल को सेट आउट करना है तो आप किसको यूज कर सकते हो, आप यूज करते हो फ्रेंच क्रॉस स्टाफ को। क्लियर है चीज? पर इसकी जो एक्यूरेसी होगी वो कम होगी किससे, क्रॉस स्टाफ से। तो फ्रेंच क्रॉस स्टाफ की जो एक्यूरेसी होती है वो कंपैरेटिवली कम होती है क्रॉस स्टाफ से। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ कैसा दिखेगा अभी दिखा दूँगा मैं आपको। तो क्रॉस स्टाफ तो भी बना के दिखा दिया। तो इसका पर्पस क्या है, इसका पर्पस है 90 डिग्री पे एंगल को सेट आउट करना। क्यों? इसमें स्लिट लगी हुई होती है कितने डिग्री के एंगल पे, 90 डिग्री के एंगल पे। तो ये स्लिट्स बना के दिखा दिया आपको।
GATE 2024 के लिए कोई नया बैच? अभी क्लास स्टार्ट मैंने यहीं से करी थी, नए बैच के बारे में जानकारी दी थी। आई वेन ऑब्जेक्ट वेन, हाँ कोई फिक्स्ड नहीं होता आई वेन ऑब्जेक्ट वेन, आप इसको चेंज कर सकते हो क्योंकि सब में स्लिट है, सबका साइज सेम है, size of all is same. Clear है? चलो आगे बढ़ते हैं। डिस्कशन किसकी चल रही थी? फ्रेंच क्रॉस स्टाफ की। फ्रेंच क्रॉस स्टाफ आपको 45 डिग्री के एंगल, 45 डिग्री के मल्टीपल में जो एंगल है उसको सेट आउट करने में भी हेल्प कर देता है। नेक्स्ट पॉइंट ऑफ रेफरेंस, आप बोलोगे नहीं सर मुझे तो ऑफसेट को सेट करना है किसी भी एंगल पे, वो 45 डिग्री का मल्टीपल नहीं है। इस सिचुएशन में आप किसको यूज करोगे? एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ को यूज करोगे। तो क्रॉस स्टाफ 90 डिग्री का एंगल सेट आउट करता है, फ्रेंच क्रॉस स्टाफ 45 डिग्री के मल्टीपल का एंगल सेट आउट करता है। अगर आपको किसी भी एंगल पे ऑफसेट को सेट आउट करना है, आप एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ को यूज कर सकते हो। एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ में क्या होता है? एडजस्टेबल क्रॉस स्टाफ में दो सिलेंडर होते हैं एक दूसरे के ऊपर, जो आपस में रोटेट कर सकते हैं, which can rotate. जो लोअर सिलेंडर होता है it consist of main and sub main scale, और जो ऊपर वाला सिलेंडर होता है it consist of the vernier scale. जो नीचे वाला सिलेंडर होता है इसमें मिलेगी आपको मेन और सब मेन स्केल, और जो ऊपर वाला सिलेंडर होता है इसमें क्या होती है? Vernier scale. ऊपर वाले सिलेंडर में एक स्लिट भी प्रोवाइड की जाती है, किसको देखने के लिए? आपके ऑब्जेक्ट को देखने के लिए। अब आप बोलोगे सर फर्क क्या है तीनों में? तीनों में जो फर्क है वो आपको डायग्राम में दिखा दिया। तो जो पहला वाला इंस्ट्रूमेंट है ये है क्रॉस स्टाफ, दूसरा वाला इंस्ट्रूमेंट है ये है फ्रेंच क्रॉस स्टाफ, तीसरा वाला जो इंस्ट्रूमेंट है वो है adjustable cross staff. Video quality is low on 720, I think net is slow. हाँ नेट स्लो है यहाँ पे, नेट इज स्लो, कुछ नहीं कर सकते इस चीज का। तो क्रॉस स्टाफ का पर्पस क्या होता है? क्रॉस स्टाफ का पर्पस होता है ऑफसेट को मार्क करना या राइट एंगल को मार्क करना, और to mark the right angle. तो ये भी एक इंस्ट्रूमेंट है जो हम चेन surveying में यूज करते हैं। This is also one of the instrument which we use in chain surveying. चलो आगे बढ़ते हैं। So will continue. Next of the instrument use in chain surveying is optical square. अगला जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है उसको हम क्या बोलते हैं? ऑप्टिकल स्क्वायर बोलते हैं। So next of the instrument use is termed as optical square. अब क्या होती है optical square? Optical square is a small instrument which is used to set out the right angles and is more convenient and accurate than the cross staff. तो क्रॉस स्टाफ भी राइट एंगल सेट आउट करता है, ऑप्टिकल स्क्वायर भी राइट एंगल सेट आउट करता है, पर ऑप्टिकल स्क्वायर ज्यादा कन्वीनियंट होता है और ज्यादा एक्यूरेट होता है किससे? क्रॉस स्टाफ से। अब ऑप्टिकल स्क्वायर में क्या मिलेगा? ऑप्टिकल स्क्वायर में आपको दो मिरर मिलेंगे, दो मिरर मिलेंगे, एक को हम बोलते हैं क्या?
एक को हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल, दूसरे को हम बोलते हैं इंडेक्स। इन दोनों को हम प्लेस करते हैं at an angle of what? इन दोनों को हम प्लेस करते हैं at an angle of 45 degree. So it consist of two mirror. एक को हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल मिरर, दूसरे को हम बोलते हैं दूसरे को हम बोलते हैं इंडेक्स मिरर। दोनों जो मिरर होते हैं कितने एंगल पे प्लेस किए जाते हैं? दोनों मिरर प्लेस किए जाते हैं at an angle of 45 degree. जो हमारी हॉरिजॉन्टल मिरर होती है, जो हमारी हॉरिजॉन्टल मिरर होती है, इसको हम पार्शियली क्या कर देते हैं? सिल्वर कर देते हैं टॉप से, और बॉटम से क्या रहता है? ये अनसिल्वर्ड रहता है। पर जो हमारी दूसरी मिरर है आई, जो हमारी दूसरी मिरर है आई, जिसको हम क्या बोलते हैं? इंडेक्स मिरर, ये फुल्ली सिल्वर्ड होता है। कहने का मतलब है जो पोर्शन मिरर का सिल्वर्ड होगा वहां से आपको रिफ्लेक्शन मिलेगी, जो पोर्शन अनसिल्वर्ड होगा वहां से आपको कोई रिफ्लेक्शन नहीं मिलेगी। इस बात को समझने के लिए फिर से डायग्राम उठाते हैं। To understand this point see the diagram. अभी डायग्राम बना हुआ है, देखो दो मिरर है हमारे पास, एक हमारा मिरर है एच, दूसरा हमारा मिरर है आई। सो दूसरा हमारा मिरर है आई, तो एक मिरर है एच, दूसरा हमारा मिरर है आई। ये हमारे स्क्वायर के अंदर ही प्रेजेंट है, जो ऑप्टिकल स्क्वायर है उसके अंदर ही प्रेजेंट है। इन दोनों के बीच का एंगल कितना दिखा रखा है? इन दोनों के बीच का एंगल है 45 डिग्री। अब ये जो मिरर एच है ये पार्शियली क्या है? सिल्वर्ड है और पार्शियली अनसिल्वर्ड है। अनसिल्वर्ड कहां से है? बॉटम से। ये मैंने प्लान दिखाया है, तो उसके नीचे वाला जो पोर्शन है वो अनसिल्वर्ड है। इस बात को समझने के लिए मैंने अब इसका क्या दिखाया, मैंने इसका दिखाया क्रॉस सेक्शन। तो ऊपर से तो सिल्वर्ड है, नीचे से अनसिल्वर्ड है। जो पोर्शन एच का अनसिल्वर्ड है वहां से क्या करेगी? डायरेक्टली लाइट आपकी आंखों तक पहुंचेगी। तो जो पोर्शन अनसिल्वर्ड है वहां से डायरेक्टली लाइट आपकी आंखों तक पहुंचेगी। Let suppose आपने रेंजिंग रॉड लगा रखी है यहाँ पे, जो रेंजिंग रॉड आपने लगा रखी है वो आपको डायरेक्टली दिख जाएगी। सेकंड पॉइंट ऑफ रेफरेंस। मेरी दूसरी रेंजिंग रॉड किस पे लगी हुई है? 90 डिग्री पे लगी हुई है। जो मेरी दूसरी रेंजिंग रॉड है वो किस पे लगी हुई है? 90 डिग्री पे लगी हुई है। अब इस रेंजिंग रॉड से जो लाइट निकली वो जाके टकराई आई वाले मिरर के ऊपर। आई वाला मिरर पूरा क्या है? सिल्वर्ड है। इससे लाइट रिफ्लेक्ट हुई, जाके टकराई किसके ऊपर? एच वाले मिरर के ऊपर। इसका जो ऊपर वाला पोर्शन है वो भी क्या है? सिल्वर्ड है। दोबारा से रिफ्लेक्शन हुई, दोबारा से लाइट कहां पहुंची? आपकी आंखों तक पहुंची। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको ये दोनों रेंजिंग रॉड एक दूसरे के ऊपर दिख रही हैं, इसका मतलब दोनों रेंजिंग रॉड के बीच का एंगल कितना हो गया? दोनों रेंजिंग रॉड के बीच का एंगल हो गया 90 डिग्री। तो ये जो हमारा ऑप्टिकल स्क्वायर है किस प्रिंसिपल पे काम करता है? It works on the principle of double reflection. देखो इस वाला जो क्रॉस स्टाफ है या इस वाला जो रेंजिंग रॉड है, इसकी जो रिफ्लेक्शन हुई है दो बार हुई है, इसीलिए हम बोलते हैं ये किस पे काम करता है? प्रिंसिपल ऑफ डबल रिफ्लेक्शन पे काम करता है। It works on the principle of double reflection. तो ऑप्टिकल स्क्वायर ज्यादा कन्वीनियंट है, ज्यादा एक्यूरेट है किससे? क्रॉस स्टाफ से। डबल रिफ्लेक्शन, बिल्कुल सही बात है।
कल सही थी वीडियो क्वालिटी, आज लो हो गई है। बेटा मैंने आज <clears throat> जगह चेंज करी है ना, क्लासरूम चेंज किया मैंने, कल वापस वहीं पे लेंगे। आज गिल सर की भी क्लास थी वहाँ पे, इसलिए मैंने यहाँ पे लगा लिया सिस्टम। कल ठीक कर दूंगा इसे, टुमारो आई ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, कई बार क्या होता है, ये जो दो मिरर यूज कर रहे हो आप, instead of using two mirror आप प्रिज्म यूज कर सकते हो। Instead of using two mirror you can use the prism, जिनके दो फेस के बीच का एंगल कितना हो, 45 डिग्री। इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा, अगर आपने दो मिरर लगाए, जब आप ऑप्टिकल स्क्वायर को यूज कर रहे हो, यूज करने के टाइम पे दोनों मिरर के बीच का एंगल चेंज हो सकता है, और जैसे ही एंगल 45 डिग्री नहीं हुआ, आपका जो रिजल्ट आएगा वो इनएक्यूरेट आएगा। So if instead of using two mirror you are using the prism, faces of which make an angle of 45 degree, अब ऑप्टिकल स्क्वायर की जगह हम इसको क्या बोलने लग जाएंगे, हम इसको बोलने लग जाएंगे प्रिज्म स्क्वायर। तो जो प्रिज्म स्क्वायर होती है वो ज्यादा एक्यूरेट होती है किससे? ऑप्टिकल स्क्वायर से। It is more accurate than optical square. यानी क्रॉस स्टाफ, ऑप्टिकल स्क्वायर और प्रिज्म स्क्वायर, सबका पर्पस क्या होता है? सेम। सबका फंक्शन भी क्या होता है? Same. Function of which is also same. अब अगर आपको देखना है इसे, you have to see it, ये इसकी रियल पिक्चर है, this is the real picture of that. तो प्रिज्म स्क्वायर बोल देते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो ये रियल पिक्चर भी दिखा दिया आपको, real picture is also being shown. तो कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट कर लिए हमने? हमने कर ली चेन, हमने कर ली टेप, पेग, फिर हमने बात करी एरो की, हमने बात करी रेंजिंग रॉड की, हमने बात करी ऑफसेट रॉड की, फिर हमने बात करी, then we have talked about what, we have talked about cross staff. Cross staff के बाद हमने बात करी किसकी? क्रॉस स्टाफ के बाद हमने बात करी, we have talked about optical square. Optical square की जगह हम प्रिज्म स्क्वायर भी यूज कर सकते हैं। Now next of the instrument which is being used, अगला इंस्ट्रूमेंट जो हम यूज करते हैं चेन surveying में is known as what? The next of the instrument which is being used is termed as simple clinometer. अगला इंस्ट्रूमेंट जो यूज होता है चेन surveying में, इसको बोलते हैं सिंपल क्लिनोमीटर। अब सिंपल क्लिनोमीटर क्या करता है? It is used for measuring the angle of the slope of the ground. तो सिंपल क्लिनोमीटर को यूज किया जाता है क्या मेजर करने के लिए? सिंपल क्लिनोमीटर को यूज किया जाता है क्या मेजर करने के लिए? ग्राउंड की स्लोप को मेजर करने के लिए। अभी होता क्या है सिंपल क्लिनोमीटर? ये हमारी एक स्ट्रेट एज होती है जिसके अलोंग सेमी सर्कल बनाया जाता है। जैसे आप डी यूज करते हो वो डी है, और उस डी के सेंटर के अलोंग क्या कर देते हैं, एक लाइट प्लम बॉब को सस्पेंड कर देते हैं। इसका फ्लैट बेस होता है और एक सेमी सर्कल होता है जिसके सेंटर के अलोंग हम प्लम बॉब को सस्पेंड कर देते हैं। जैसे ही आप स्लोप के अलोंग फ्लैट सरफेस को रखते हो, प्लम बॉब ओरिएंट हो जाता है वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में और आपको डायरेक्टली रीडिंग बता देता है स्लोप की। कैसे? इस बात को समझने के लिए क्लिनोमीटर को देखो।
To understand this point see the clinometer. ये हमारा क्लिनोमीटर है, तो इसका फ्लैट बेस है, so it consist of a flat base. ये हमारा फ्लैट बेस है और एक तरफ क्या लगा हुआ है, सेमी सर्कल लगा हुआ है जो एंगल मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं। सेम वही डी है, पर इसके सेंटर पे आपने किसको सस्पेंड कर दिया, प्लम बॉब को सस्पेंड कर दिया। अब लेट अस सपोज मुझे ये स्लोप मेजर करनी है, I have to measure this value of theta. आप क्या करोगे, इसका फ्लैट सरफेस यहीं लगा दोगे। तो फ्लैट सरफेस आपने सिंपल क्लिनोमीटर का यहीं लगाया, ये इसका फ्लैट सरफेस है, ये डी बनी हुई है, ये हमारा प्लम बॉब सस्पेंड कर गया, <clears throat> ये हमारा प्लम बॉब सस्पेंड कर गया। जैसे ही प्लम बॉब सस्पेंड करता है हमें किसकी वैल्यू बता देता है, ये डायरेक्टली आपको वैल्यू बता देगा थीटा की। It will directly give you the value of theta. तो थीटा आ गया लेट सपोज 10 डिग्री, तो 10 degree is the slope of the ground. तो simple clinometer use to measure the slope of the ground. तो डिवाइस आपके सामने बनी हुई है, device is being measured. But in prism reflection takes place, how we do है बाय सिल्वरिंग द प्रिज्म। हाँ, पॉलिशिंग करी ना बेटा, बताया तो था। जैसे दोनों मिरर की आपने पॉलिशिंग कर रखी है, प्रिज्म के अंदर भी पॉलिश होते हैं फेसेस के। पॉलिश मतलब सिल्वर्ड कर दिया जाता है उसे, जैसे आप सिल्वरिंग बोल रहे हो, which is termed as silvering. Light कम दिख रही है मेरे को यहाँ पे, लैपटॉप की लाइट कम है या, चलो कोई बात नहीं। क्लियर है simple clinometer. The next of the instrument which is used in chain surveying, अगला इंस्ट्रूमेंट जो यूज होता है उसको बोलते हैं लाइन रेंजर। अब एक एक इंस्ट्रूमेंट बताया और साथ में रियल पिक्चर भी दिखाई है आपको। I have shown each and every instrument in real terms along with the functioning is also being given to you. एक दो सवाल तो आपको इसके ऊपर ही मिल जाएंगे, one और two problems you be getting on this only. अब लाइन रेंजर क्या होता है, what is the function of the line ranger? Line ranger is a device which is used to set the intermediate points on the survey line. Line ranger वो डिवाइस है जो सर्वे लाइन के ऊपर इंटरमीडिएट पॉइंट्स मार्क करने के लिए हम यूज करते हैं। क्या होता है इसके अंदर? It consist of two right angled isosceles triangular prism placed one over each other. इसमें क्या होता है, दो राइट एंगल्ड आइसोसेलेस प्रिज्म होते हैं जो एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। देखो पहला है ये, ये राइट एंगल्ड आइसोसेलेस प्रिज्म है, यानी ये एंगल भी 45 डिग्री है, ये एंगल भी 45 डिग्री है। इसके ऊपर एक दूसरा प्रिज्म रख दिया, इसके ऊपर दूसरा प्रिज्म रख दिया, ये 90 डिग्री है, ये भी 45 डिग्री है और ये भी 45 डिग्री है। This angle is also 45 degree. तो लाइन रेंजर में क्या होता है, दो right angled isosceles triangular prism होते हैं जो एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। सेम वही प्रिंसिपल, अगर आपको इंटरमीडिएट पॉइंट सेटअप करना है, अगर आपको इंटरमीडिएट पॉइंट सेटअप करना है किसके ऊपर, सर्वे लाइन के ऊपर। लेट अस सपोज ये हमारी सर्वे लाइन है ए, B, ये हमारी सर्वे लाइन है। आपने एक रेंजिंग रॉड यहाँ रखी, एक रेंजिंग रॉड यहाँ रखी, मेरी सर्वे लाइन क्या बनी? This is my survey line, ये हमारी सर्वे लाइन है। अब आपको इस सर्वे लाइन के ऊपर एक पॉइंट को स्टेब्लिश करना है। अगर मुझे इस सर्वे लाइन के ऊपर पॉइंट को स्टेब्लिश करना है, क्या करना पड़ेगा? ये दोनों रेंजिंग रॉड, ये दोनों रेंजिंग रॉड मुझे एक दूसरे के ऊपर दिखनी चाहिए। तो हम ऑब्जर्व करेंगे इस रेंजिंग रॉड को यहाँ से, will be observing this ranging rod from the here. हम यहाँ पर खड़े हुए हैं, ये हमारी आई है, we are watching from here, हम यहाँ से देख रहे हैं। तो अगर दोनों रेंजिंग रॉड की जो इमेज है हमें एक दूसरे के ऊपर दिख जाती है, इसका मतलब हमारा जो लाइन रेंजर पड़ा हुआ है वो कहाँ पड़ा हुआ है? वो सर्वे लाइन एबी के ऊपर पड़ा हुआ है। इसका मतलब आपने सर्वे लाइन एबी के ऊपर इंटरमीडिएट पॉइंट को मार्क कर दिया। तो लाइन रेंजर का पर्पस होता है सर्वे लाइन के ऊपर इंटरमीडिएट पॉइंट्स को मार्क करना। क्या होता है इसके अंदर? दो राइट एंगल आइसोसेलेस प्रिज्म होते हैं जो एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। करना क्या है इसके अंदर? लाइन रेंजर को रखो, देखो इसमें अगर आपको दोनों रेंजिंग रॉड एक दूसरे के ऊपर दिख जाती हैं, इसका मतलब आप कहां पे खड़े हो? आप एग्जैक्टली सर्वे लाइन के ऊपर खड़े हो जो ए और बी पॉइंट को ज्वाइन कर रही है। फ्लैट सरफेस ऊपर था, फ्लैट सरफेस ऊपर वो डायग्राम में था बेटा। So this is the line ranger. Line ranger ये डायग्राम बना के दिखा दिया था। लाइन रेंजर की रियल पिक्चर, लाइन रेंजर की रियल पिक्चर, ये हमारा लाइन रेंजर है। If area is undulated हो तब, अगर एरिया अनड्यूलेटेड है, क्या पूछना चाहते हो आप इसमें? If area is undulated what you want to ask? Sir class में डायग्राम अपोजिट क्यों बनाया? क्यों? स्लोप तो कहीं पे भी हो सकती है भाई, और जो, जो फोटो मैंने डाउनलोड करी है जरूरी थोड़ी है मेरे हिसाब से फोटो होगी वो। अब आप बोलोगे सर यहाँ पर ये आंख ऐसे क्यों दिखाई है? सर आंख तो ऐसे होती नहीं, देखो उल्टी आंख बनी हुई है। भाई डायग्राम समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जाता है, उसमें भी दिमाग लगा रहे हैं सर पिक्चर में तो उल्टा है, आपने ऐसे कैसे बना दिया? तो स्लोपिंग सरफेस तो कहीं भी, भी हो सकती है। ये है स्लोपिंग सरफेस, ग्राउंड है, ये मेरी रूफ है, स्लोपिंग है, जहां मर्जी से लो एंगल की मेजरमेंट, स्लोप मेजर करके देता है वो आपको। लाइन रेंजिंग इजी होती है, हाँ लाइन रेंजिंग इजी होती है। If area is undulated then line ranging easy होगी क्या? नहीं, अगर एरिया अनड्यूलेटेड है रेंजिंग करने का तरीका चेंज हो जाता है। तो रेंजिंग करने के तरीके की तो बात ही नहीं करी हमने। There are several methods available to carry out the ranging, तो रेंजिंग की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ, I am not talking about the ranging. Ranging अभी हम करेंगे, will talk about the ranging. तो रेंजिंग करने के बहुत सारे तरीके हैं, इसके बाद रेंजिंग की बात करेंगे हम, will talk about the ranging only.
तो करते किसकी मदद से ranging? With the help of the device which is known as line ranger. अब रेंजिंग करने के प्रोसेस क्या है उसको देखते हैं। How do we carry out the ranging, जो आप पूछ रहे हो अनड्यूलेटेड लैंड है या जो भी एक्स वाई जेड पूछा आपने, तो रेंजिंग कैसे की जाती है? So the process of ranging can be done by the following methods. अब रेंजिंग करने के बहुत सारे तरीके हैं। क्या है रेंजिंग करने के बहुत सारे तरीके? पहला direct ranging. The first of the method is direct ranging. देखो ये आपको लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखा रखा है, ये आपको प्लान दिखा रखा है, दिख रहा है अनड्यूलेटेड है, सो अनड्यूलेटेड है। अब डायरेक्ट रेंजिंग कब करते हैं? When the ranging rod are placed on the intermediate points along the chain line by direct observation from either of the end station, it is termed as direct ranging. तो डायरेक्ट रेंजिंग का मतलब ये है कि अगर एंड स्टेशन पे रखी गई रेंजिंग रॉड, तो एंड स्टेशन पे रखी गई रेंजिंग रॉड आपको डायरेक्टली दिख जाती है, तो इस रेंजिंग को हम डायरेक्टली क्या बोल देंगे? डायरेक्ट रेंजिंग बोल देंगे। तो हमने क्या किया, हम लेके आए इस पॉइंट पे लाइन रेंजर को रखा, आपको दोनों रेंजिंग रॉड दिख जाएँगी। आगे गए, इस पॉइंट पे लाइन रेंजर रखा, आपको दोनों रेंजिंग रॉड दिख जाएँगी। इस पॉइंट पे लाइन रेंजर रखा, आपको दोनों रेंजिंग रॉड दिख जाएँगी, एंड सो ऑन। तो आपने क्या मार्क कर दिए? इंटरमीडिएट पॉइंट्स मार्क कर दिए। So when the ranging rod are placed on the intermediate points along the chain line by direct observation from either of the end station, it is termed as direct ranging. इसको हम डायरेक्ट रेंजिंग बोल देते हैं। तो ये पहला तरीका है रेंजिंग करने का। This is the first method available to carry out the direct ranging. अब किसी ने बोला सर अनड्यूलेटेड लैंड, अभी आएगी undulated land, ranging by eye. हाँ एक बार और, एक बार और क्या बताना है? ये प्लान बना के दिखाया है, ये लॉन्गिट्यूडनल प्रोफाइल बना के दिखाई है, ये मेरा एंड स्टेशन है ए, ये मेरा दूसरा एंड स्टेशन है बी। एंड स्टेशन पे रेंजिंग रॉड रखी, ये देखो रख के भी दिखा दी। बी एंड स्टेशन पे रेंजिंग रॉड रखी, रख के बता दी। फिर क्या है, हाथ में लाइन रेंजर है, लाइन रेंजर को रखा मैंने इस पॉइंट पे। अगर लाइन रेंजर को रखा इस पॉइंट पे, आपको क्या ए और बी वाली रेंजिंग रॉड दिखेगी? नहीं दिखेगी, क्योंकि आप किसके ऊपर नहीं हो, क्योंकि आप सर्वे लाइन के ऊपर हो ही नहीं। फिर आप क्या करोगे, लाइन रेंजर को आगे ले जाके रखोगे, दोबारा से देखोगे लाइन रेंजर में, आपको दोबारा से रॉड नहीं दिख रही, again you are not able to see the rod. तो आप मूव करते रहोगे लेटरल डायरेक्शन में। कब तक मूव करते रहोगे? जब तक आपको वो पॉइंट नहीं मिल जाता जिस पॉइंट पे लाइन रेंजर रखने के बाद आपको ये दोनों रॉड दिख जाए। अगर वो सिचुएशन आ गई, इसका मतलब आपने कौन सा पॉइंट स्टेब्लिश कर दिया, आपने इंटरमीडिएट पॉइंट स्टेब्लिश कर दिया सर्वे लाइन के ऊपर। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारी है इनडायरेक्ट रेंजिंग। अब क्या होती है इनडायरेक्ट रेंजिंग, इसको ऑब्जर्व करना, ये मत बोलना सर दोबारा बता दो, एक बार में ही समझना है ऐसे। इनडायरेक्ट रेंजिंग तब अडॉप्ट की जाती है जब आपको एंड स्टेशन वाली रेंजिंग रॉड नहीं दिखे।
इनडायरेक्ट रेंजिंग तब अडॉप्ट की जाती है जब आपको एंड स्टेशन वाली रेंजिंग रॉड डायरेक्टली नहीं दिखी। आप क्यों नहीं दिख रही? देखो बीच में ग्राउंड सरफेस बहुत ऊपर है, तो हमारी जो रेंजिंग रॉड है वो दिख ही नहीं रही। ये रेंजिंग रॉड, ये दूसरी रेंजिंग रॉड, तो रेंजिंग रॉड से भी ज्यादा ग्राउंड का एलिवेशन है, तो आप क्या नहीं कर पाओगे। अगर आप यहाँ पर लाइन रेंजर को रखते हो तो आपको एक साइड वाली रेंजिंग रॉड तो दिख जाएगी, पर दूसरे साइड वाली रेंजिंग रॉड नहीं दिखेगी। तो आप कैसे करें ranging, how to carry out ranging? इसमें हमें दो लाइन रेंजर चाहिए होते हैं, इसमें हमें दो लाइन रेंजर चाहिए होते हैं। प्रोसेस क्या है हमारा? ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन था, इसका प्लान देखो, चेक दी प्लान। जो दो लाइन रेंजर हैं, दो लाइन रेंजर दो लोगों के पास हैं, वो किसी भी आर्बिट्री पॉइंट सी वन और आर्बिट्री पॉइंट डी वन पे जाके खड़े हो जाते हैं। ये हमारी सर्वे लाइन के ऊपर नहीं है, पर ध्यान रखना है जो मेरा लाइन रेंजर सी वन पे खड़ा है इसको क्या दिख सकता है? इसको ए वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है, और इसको सॉरी इसको डी वन वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है, और इसको बी वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है। तो जो हमारा लाइन रेंजर सी वन पे खड़ा है इसको डी वन वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है और इसको बी वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है। और जो लाइन रेंजर डी वन पे खड़ा है, जो लाइन रेंजर डी वन पे खड़ा है इसको सी वन वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है और ए वाली रेंजिंग रॉड दिख सकती है। तो पहली कंडीशन तो यही सेट करी मैंने। तो जब आप डायरेक्ट रेंजिंग नहीं कर पाते, आप इनडायरेक्ट रेंजिंग करते हो। इनडायरेक्ट रेंजिंग करने के लिए दो लाइन रेंजर आपने दो आर्बिट्री पॉइंट पे खड़े कर दिए, इस तरीके से कि सी वन वाला लाइन रेंजर डी वन वाली रॉड को देख सकता है और बी वाली रॉड को देख सकता है, डी वन वाला लाइन रेंजर सी वन वाली रॉड को देख सकता है और ए वाली रॉड को देख सकता है। अब प्रोसेस स्टार्ट करी, क्या प्रोसेस स्टार्ट करी? जो सी वन वाला लाइन रेंजर है ये बी वाली रॉड को देख सकता है और डी वन वाली रॉड को भी देख सकता है। ये लाइन रेंजर इसको बोलता है कि भैया मूव कर, मूव कर तब तक जब तक डी वन वाली रेंजिंग रॉड बी वाली रेंजिंग रॉड की लाइन में नहीं आ जाए। यानी ये इसको डिस्प्लेस कराएगा किस डायरेक्शन में? लेफ्ट हैंड साइड डायरेक्शन में। यानी ये वाली जो पोजीशन है शिफ्ट होके कहां पे हो गई? डी टू पे। तो डी वन वाला लाइन रेंजर उठ के कहां पे आ गया? डी टू पे आ गया। चलो अच्छी बात है। अब जो डी टू वाला लाइन रेंजर है वो हमारी ए वाली रेंजिंग रॉड को देख सकता है और सी वन वाली रेंजिंग रॉड को देख सकता है। अब ये क्या करता है? डी टू वाला लाइन रेंजर अब सी वन वाले लाइन रेंजर को बोलता है मूव कर। ये मूव करता है तब तक जब तक सी टू वाला लाइन रेंजर डी टू और ए वाली लाइन के ऊपर नहीं आ जाए। इसका मतलब सी वन वाला लाइन रेंजर शिफ्ट होके कहां पर आ गया? सी टू पे आ गया। और प्रोसेस को कंटिन्यू करते रहते हैं, प्रोसेस कंटिन्यू करते रहते हैं तब तक जब तक सी और डी लाइन रेंजर को ए और बी वाली रेंजिंग रॉड नहीं दिख जाए। This type of ranging is known as indirect ranging. तो यहाँ पे आपको दो लाइन रेंजर की रिक्वायरमेंट होगी।
टोटल स्टेशन और लाइन रेंजर में डिफरेंस कब क्या यूज करेंगे? तो first of the ranging was direct ranging, second of the ranging was indirect ranging. Indirect ranging तब अडॉप्ट की जाती है जब दोनों एंड स्टेशन पे हमें रेंजिंग रॉड विजिबल नहीं हो, it is not visible to us. The last type of ranging is, the last type of ranging which is available is known as random line ranging. Last तरह की रेंजिंग जो अवेलेबल है इसको हम बोलते हैं रैंडम लाइन रेंजिंग। अब ये क्या होती है random line ranging? Random line ranging तब अडॉप्ट की जाती है when the survey station which are to be ranged are obstructed by any inaccessible area और फॉरेस्ट। इस बात को समझने के लिए फिर से डायग्राम उठाते हैं। मेरे को रेंजिंग करनी है ए और बी पॉइंट के बीच में, पर ए और बी पॉइंट के बीच में इनएक्सेसिबल एरिया है, लेट सपोज तालाब है, पॉन्ड बना हुआ है, फॉरेस्ट एरिया है, यानी ए और बी पॉइंट के बीच में आप डायरेक्ट रेंजिंग नहीं कर सकते। ए और बी पॉइंट के बीच में आप डायरेक्ट रेंजिंग नहीं कर सकते, तो फिर क्या करेंगे? अब रैंडम लाइन रेंजिंग करेंगे। अब रैंडम लाइन रेंजिंग क्या होती है? What is being termed as random line ranging? Random line ranging हमारी ये बोलती है, in this case a random line is estimated in the direction of the ranging. तो मैंने एक रैंडम लाइन उठा ली। रैंडम लाइन कौन सी उठाई? ए बी डैश। ये मेरी रैंडम लाइन है, ये हमारा एक्सेसिबल एरिया है। बस ध्यान रखना है कि ये जो मेरी रैंडम लाइन है, जिसको आपने रैंडम लाइन बोला है, रैंडम लाइन का जो एंड पॉइंट है वो 90 डिग्री पे है हमारे किसके? एंड स्टेशन के। तो जो रैंडम लाइन का एंड पॉइंट है वो 90 डिग्री पे हो किसके? हमारे एंड स्टेशन के। बस इतना सा काम है। इसके बाद आपको सिमिलर ट्रायंगल का कंसेप्ट लगाना है। क्या सिमिलर ट्रायंगल का कंसेप्ट लगाना है? जरा चेक करो। मुझे ए बी की लंबाई पता है, मुझे बी बी डैश की लंबाई पता है, यानी मुझे किसकी लंबाई पता चल गई? I know the length of A B, Pythagoras theorem लगाया, मुझे ए बी की लेंथ पता चल गई यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। अब सिमिलर ट्रायंगल लगाते हैं। क्या सिमिलर ट्रायंगल लगाएँ? सिमिलर ट्रायंगल ये बोलता है कि A P dash upon P dash P is equal to A B dash. A B dash मुझे पता है, divide by what? Divide by B dash B. B dash B भी मुझे पता है और ए पी डैश भी मुझे पता है क्योंकि पी पॉइंट में डायरेक्ट रेंजिंग से एस्टेब्लिश कर सकता हूं। This is also known. यहां से मैंने क्या निकाल लिया? सिमिलर ट्रायंगल निकाल के मैंने पी पी डैश निकाल लिया, और जैसे ही मुझे पी पी डैश पता चला मैंने 90 डिग्री पे इसको सेट कर दिया। तो इसका मतलब 90 डिग्री पे मैं कितनी दूरी चला? 90 दूरी पे अगर मैं पीपी डैश दूरी चलूं मैं कहां पर आ जाऊंगा? अगर 90 डिग्री पे मैं पीपी डैश दूरी चलूं पी डैश पॉइंट पे तो मैं कहां आ जाऊंगा? मैं हमारे सर्वे लाइन एबी के ऊपर आ जाऊंगा। सिमिलरली आप क्यू क्यू डैश निकाल सकते हो और बाकी वाली लाइंस भी कैलकुलेट कर सकते हो। इसको रैंडम लाइन रेंजिंग बोलते हैं। तो रैंडम लाइन रेंजिंग तब अडॉप्ट की जाती है जब survey which is survey area which is to be ranged is obstructed by inaccessible area और फॉरेस्ट।
Accuracy of optical square is better than prism square. Answer sir जी, बेटा पीछे दस मिनट पीछे वाला लेक्चर करो, आंसर मिल जाएगा। अभी लेक्चर में दस मिनट पीछे जाओ, वीडियो को वापस देखना, आंसर मिल जाएगा। So this completes your ranging. तो सारे इंस्ट्रूमेंट आपको बता दिए और लास्ट में तीन तरह की रेंजिंग बता दी, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और रैंडम लाइन। सारी चीजें बताने के बाद भी सेम चीजें रिपीट करनी है बार बार। Sir ranging only by line ranger से ही होती है। हाँ, रेंजिंग लाइन रेंजर से ही करोगे ना, तभी तो देखो हर चीज नाम से ही बताई हुई है आपको। Hence everything is being referred from the name also. तो रेंजिंग को ही हमने क्या बोला था, रेंजिंग वो प्रोसेस है जिसमें हम इंटरमीडिएट पॉइंट को एस्टेब्लिश करते हैं with the help of what, line ranger. Clear है? चलो सफिशिएंट है आज के लिए। बेटा ये स्मार्ट बोर्ड चेंज किया है इसलिए क्वालिटी लो है, बिकॉज हम प्रिज्म स्क्वायर को एडजस्ट नहीं कर सकते इसलिए उसकी एक्यूरेसी ज्यादा है। प्रिज्म स्क्वायर को एडजस्ट नहीं, प्रिज्म स्क्वायर एडजस्ट होता ही नहीं है। एडजस्ट मतलब उसके दो फेसेस के बीच का एंगल हमेशा फिक्स रहेगा क्योंकि प्रिज्म है। तो ऑप्टिकल स्क्वायर में जो दो मिरर आपने लगा रखे हैं उन दोनों मिरर के बीच का एंगल बदल सकता है क्योंकि दो अलग अलग यूनिट है, एक मिरर दो मिरर, उसको आपने पकड़ रखा है, हिंज लगा रखी है, तो वो टाइम के साथ क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। और ऑप्टिकल स्क्वायर में तो दो फेसेस हैं, वो फेस हमेशा सेम एंगल पे रहेंगे, तो इसलिए कंपेरेटिवली बेटर होता है। अगर बीच में पॉन्ड होगा तो लाइन रेंजर कैसे फिक्स होगा? तो भैया रैंडम लाइन क्यों ली जहां पर पॉन्ड था? तो आप बोले सर यहाँ पर पॉन्ड है तो लाइन रेंजर कैसे फिक्स करेंगे? तो अगर मेरा यहाँ पर पॉन्ड है तो मैं क्यों लूंगा, ये लाइन में और दूर करूंगा ना। तो अगर बीच में पॉन्ड है तो लाइन को और दूर लेके जाओ। But in some question optical square is better. तो बेटा आप मुझे अभी, मेरी तपस्या अभी पूरी नहीं हुई है तो मेरे में वो शक्ति नहीं आई है कि विशाल ने जो सवाल पढ़ा वो सवाल मेरे दिमाग में भी आ जाए, उस सवाल के ऑप्शन भी मेरे दिमाग में आ जाए। तो विशाल जिस सवाल की बात कर रहा है मैं वो सवाल पढ़ के उसका आंसर भी बता दूं। तो जब मेरी तपस्या पूरी हो जाएगी और मेरे में शक्ति आ जाएगी, मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा कि क्यों सम क्वेश्चन में हमारा जो प्रिज्म स्क्वायर है वो बेटर नहीं होता, ऑप्टिकल स्क्वायर बेटर होता है। तो अभी के लिए मैं माफी चाहूंगा, अभी मैं आपको इसका जवाब नहीं दे सकता। <clears throat> चलो बाकी अब अगली क्लास में करते हैं।